Hello and welcome to the Pioneers Academy classes. Today I will be discussing the poem written by John Keats, a nature poet, a thing of beauty. John Keats के spelling याद रखेगा, गलती ना करियेगा. Though he was a trained surgeon, but he devoted his life to the poetry only. बहुत बड़े फेमस रोमेंटिक पोएट हुए हैं. रोमेंटिक पोएट का मतलब नेचर से प्यार करने वाला पोएट है यहाँ पर. तो देखेगा, बुक अपनी अपने आप, आप देखेगा, बुक में, one line by line, half of the poem I will be explaining today. A thing of beauty, joy forever. पहली line. सुन्दर चीज जो होती है, हमेशा आनदित करती है. Its loveliness increases. इसकी सुन्दर चीज की loveliness, खुबसूर्ती, हमेशा increase ही होती रहती है. It will never pass into nothingness. It is everlasting. It will never going to end. But will keep a bower quiet for us and a sleep full of sweet dreams and health and quiet breathing. अब ये हमें जो thing of beauty है, क्या क्या देती है. It will keep a bower. Bower जो होता है, a beautiful place. Where we can, means we felt our most, we feel like, कि हम ये कह सकते हैं, कि हम सबसे अच्छा time वहापर बिता सकते हैं, वहापर रहते हैं, sweet memories हो सकती हैं. तो ऐसा place, shade under a tree भी बोलते हैं, बावर को, ऐसा place जहाँ पर हम शान्ती से रह सकते हैं, प्रदान करती हैं हमें सुन्दर चीत and a sleep. और एक मीठी नीद देती हैं और मीठी नीद होगी तो full of sweet dreams होगी, मीठे सपने भी होगे. In health, health देती हैं और health अगर देगी, तो सांसें भी हमारी शान्त होगी. सांसें शान्त कब होती हैं जो हमें गुसा नहीं आता हम आनंदित होते हैं तब ही हमारी breathing प्रापर होती है. तो यह हमें यह thing of beauty देती है. A flowery bend bind us to the earth. अच्छा, sorry. Therefore, on every morning, every morning, every next day, हम क्या करते हैं? We are breathing. We are trying to, breathing मतलब होता है, गुंथना, making, बनाना, माला गुंथने जैसे. We are breathing a flowery bend to bind us to the earth. हम flowery bends, फूलों की पट्टियों से, अपने को bind करे रहते हैं, earth से. हम यह बना रहे होते हैं, एक flowery bend to bind us to the earth. हमें जो earth से बांद के रखती हैं. वो कौन सी चीजे हैं? Actually, क्या होता है, इसका मतलब समझ लिए, flowery bend to, रहें, flowery bend to bind us to the earth. इसका मतलब यह है, कि man जो होता है, वो हमेशा fascinate होता है, nature की और, nature की खुपसूर्ती की और. यहाँ पर flowery bend हमारे sun, moon, यह flowers हैं, sun, moon, defodels, beautiful creatures, nature, trees, यह सब flowery bends में आते हैं. आगे मैं इसको लिख भी दूँगा, तो आप इसको देख लीजेगा. अब, in spite of despodence, वो कह रहा है कि spite में द्वेश होता है, मैंने लिखा भी है, spite, malice, malice में द्वेश, द्वेश का मतलब होता है, जब किसी से आप competition करते हैं हमेशा. in spite of despodence, despondence is disappointment, disappointment होता है, निराशा होती है, द्वेश, निराशा भरा द्वेश होता है, इन, of the inhuman dearth, यह inhuman, कुछ miseries जो इनसान के अंदर है, वो है inhuman dearth of noble nature, noble nature मतलब अच्छा nature, nature मतलब प्रकृती नहीं है, nature मतलब व्यवहार, तो अच्छे nature के inhuman अमानवी कमी, of the gloomy days, sad days, उदासी भरे दिन, of all the unhealthy, जो हमारा unhealthy time होता है, over darkened ways, over darkened का मतलब क्या हो गया, कि जादा ही अती, बुरे दिन जिसको कहते हैं, made for our searching, actually क्या होता है, कि हम कभी कभी अपनी condition को ज़्यादा miserable बना देते हैं, कैसे बना देते हैं, क्योंकि जो चीजें हमें आनन्दित नहीं करती हैं, उसको हम आनन्द करने की चीज मान लेते हैं, तो इसलिए वो जो इस poem में बताया गया है, कि उदास एक तो निराशा भरा द्वेश हो गया, अच्छे गुणों की inhuman कमी हो गई, उदास दिनों के सारे के सारे unhealthy और over darkened का मतलब अती अशुभ, ढंग से जो गलत तरीके से हम अपने लिए खोशते रहें, जिसमें हमने खु खुशी को ढूणा है, इसका मतलब समझे कि खुशी हम किन चीज़ा में ढूण लेते हैं, अच्छा सा TVC लाना है उसमें हम खुशी ढूण लेते हैं, हमारे बड़िया कार आ गई, उसमें हम खुशी ढूण लेते हैं, लेकिन ओ कार हमें पेट्रोल का खरजा चाहिए, कहीं उसे स्क्रेच लग गई, दुख होता है, यानि दुख किसकी वज़े से स्क्रेच लगा, दुख हुआ, तभी तो हुआ स्क्रेच जब कारा ही, यानि वो चीज़े हम जो सर्च करते हैं, वो खोशते रहते हैं, इन सभी के बावजूद, इन सभी, in spite of all these, in spite of all some shape of beauty, जो सुन पॉल मतलब आवरण को ये जो सुन्दर चीज़े हैं, वो दूर कर देती हैं, यहीं तक स्पिरिट पॉल तक आँच करिएगा, बागी कल करते हैं, अब मैंने इसको थोड़ा सा पोयम को की समरी इसमें देती है, बहुत एजी रहेगा, हमेशा याद रहेगा, जॉन किट्स, ATOB मतलब a thing of beauty, क्या देती हैं हमें, gives joy forever, charm kept on increasing, का charm हमेशा बढ़ता रहता है, everlasting, it gives bore, quite, शांदार स्थान हमें देता है रहने के लिए, sweet dreams इसकी वज़े से आता है, beauty की वज़े से, good health, and breathing, अच्छी सांस, quite breathing, dispond, यह miseries है, miserables, तो miseries, यह जो है, miserables जो हमारे साथ है, disappointment, inhuman death of noble nature, gloomy days, unhealthy, and over darkened ways, यह हमारी miseries है, तो miserables कहते हैं हम इनको, miserables, इनको ध्यान रखेगा, तो इनको thing of beauty जो है, sway कर देती है, अवे कर देती है, इस आवरान को हटा देती है, तो अब अगर यह याद हो गया, तो learn करना बहुत आसा थाएंगे, ठीक है, thank you